नमस्कार दोस्तों, apnipost में आपका एक बार फिर से स्वागत है। मुंबई का ताज होटल एक ऐसा होटल जहां हर कोई रुकना चाहता है। ऐसे में आज हम आपको बताएंगे कि मुंबई के ताज होटल में कितने लोग काम करते हैं। आपको बता दें कि ये होटल जनता के लिए 1903 में खोल दिया गया था और ये भारत का पहला फाइव स्टार होटल था। इस होटल में रुकने की लालसा हर किसी में है, लेकिन यह एक ऐसा खास होटल है जहां पर रुकना हर किसी के बस की बात नहीं, क्योंकि रूम्स के किराए बहुत ज़्यादा हैं। आपको बता दें कि इस होटल में करीबन 560 कमरे हैं, जिसमें 44 सूट्स हैं। और आपको बता दें कि इस होटल का रखरखाव करने के लिए करीबन 1600 लोगों का स्टाफ इसमें दिन रात मेहनत करता है। आपको बता दें कि ताजमहल पैलेस होटल एक ऐसा होटल है जो मुंबई के गेटवे ऑफ इंडिया से भी पहले बन गया था। जी हाँ, और इस होटल को बनाने में जो मशक्क़त लगी वह किसी से छुपी हुई नहीं है। इस होटल के अंदर हर वो सुविधा मौजूद है जो कि एक फाइव स्टार होटल में होती है। इस होटल में नौ रेस्टोरेंट हैं जिनमें लजीज खाना आपको खाने को मिलेगा। इस होटल के आर्किटेक्ट थे डी एन मिर्ज़ा और सीताराम खांडेराव वैद्य। आपको बता दें कि इस होटल में बड़े-बड़े डिग्नेटरीज भी आकर रुकते हैं और इस होटल में काम करने वाले वेटर से लेकर कुक तक हर कोई अच्छा खासा पढ़ा लिखा ग्रेजुएट होता है, यानी कि होटल मैनेजमेंट किए हुए लोगों को ही इस होटल में काम करने का मौका मिलता है और वह भी एक टफ इंटरव्यू से गुजरने के बाद taj ग्रुप ऑफ होटल्स में उनका सिलेक्शन होता है। हम आशा करते हैं जानकारी आपको रोचक लगी होगी और आप इसे अपने मित्रों के साथ अवश्य शेयर करेंगे। दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल बटन को ज़रूर दबाएं। धन्यवाद।